अपने पिछले वीडियो में हमने आपको टॉप फाइफ लार्ज कैफ फंड्स बताये थे कि अभी के लिए कौन सा लार्ज कैफ फंड ठीक रहेगा और आप सब लोगों ने उस वीडियो को देख लिया होगा और वो वीडियो आपको पसंद भी आया होगा अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप उस वीडियो को आई बटन या डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं फ्रेंड्स आज के अपने इस वीडियो में हम एक बहुत ही पॉपलर फंड का डिटल रिव्यू करेंगे और हम इस फंड के पर्फॉर्मिंस को भी देखेंगे और इंड में हम कंक्लूजन में आपको बताएंगे कि आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं फ्रेंड्स यहाँ पर हम आपको बता दे कि हम इस फंड के डाइरेक्ट प्लान का रिव्यू कर रहे हैं चलिए फ्रेंड सबसे पहले स्टार्ट करते हैं fund info से तो यहाँ पर देखिए इसका fund house है यह SBI mutual fund जो की इंडिया's third biggest EMC है तो EMC के मामले में फ्रेंड CA fund बिल्कुल सही है scheme type है इसका open ended investment objective की बात करें तो इसका investment objective है long term capital appreciation by investing in concentrated portfolio of equity and equities related securities class है इसका equity category है इसका large gap launch date है इसके direct plan का 1st January 2013 और इसके regular plan का launch date है 11 October 2004 अब यहाँ पर friends आप देख सकती हैं कि लगबग 15 साल पुराना है यह fund इसका मतलब की इस fund ने market के सारे ups and downs को जो है देखा है जो कि friends बहुत ही अच्छी बात है बेंचमार्क की बात करें तो इसका benchmark है Nifty 100 TRI यने भी है इसके growth plan का रुपीज 153.75 और इसके dividend plan का यने भी है रुपीज 37.46 और friends growth and dividend plan के बारे में तो आपको पता ही होगा कि growth plan में आपका पैसा invest होते रता है उसमें से आप पैसा निकालते नहीं है वहीं dividend plan में आपको आपकी investment के बदले कुछ amount मिल जाता है EVMS का रुपीज 4634 करों इस fund को manage कर रहे है आर सरी निवार्षन जो की January 2013 से इस fund को manage कर रहे है experience की बात करें इनके तो ये SBI को join करने से पहले principal PNB EMC, Oppenheimer & Company, Indosuse Y Care और Motilal Oswal जैसे बड़ी और अच्छी firm के साथ काम किया है इनोंने इस fund के अलावा ये SBI Equity Hybrid Fund, SBI Small Cap Fund, SBI Tax Advantage Fund और SBI Long Term Advantage Fund को जो है ये भी manage कर रहे है तो friends से यहाँ पर हम देख सकते हैं कि fund manager के point of view से ये fund काफी अच्छा है अब चलिए investment details को देख लेते हैं तो इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि minimum SIP 500 से आप इस fund में कर सकते हैं lump sum की investment की बात करें तो lump sum आप इसमें 5000 से कर सकते हैं बात करें expenses की तो इसमें direct plan का expense ratio 1.23% है और regular plan का expense ratio 2.03% है exit load 1% है अगर आप एक साल के अंदर इसमें से अपना पैसा निकालते हैं तो अब चलिए friends देखते हैं इस fund के portfolio को इसमें हम देखेंगे सबसे पहले इस fund के asset allocation को जिससे हमें यह पता चलेगा कि इसमें equity में debt में और cash and cash equity में कितना exposure है अधिक equity में exposure का मतलब होता है high risk के साथ-साथ high return भी इसलिए risk को थोड़ा सा कम करने के लिए friends debt में भी exposure जरूरी है तो इसमें देखिए equity में 94.45% का exposure है और cash and cash equity में 5.55% का exposure है अब friends यहाँ पर आप देख सकती हैं कि इस fund में debt में कोई भी investment नहीं किया गया है जिससे यह fund थोड़ा risky हो जाता है और funds की थोड़ी बहुत stability भी कम हो जाती है आप चलिए देखते हैं इसके portfolio aggregates को तो यहाँ पर देखिए इसमें giant में fund में 41.51% का exposure है वहीं category और benchmark में 60.33% का और 51.97% का investment है large cap में benchmark से fund में थोड़ा सा कम exposure है और category के लगभग लगभग बराबर है friends वीडियो को pause करके वी जो है आप इन सारे data को अराम से देख सकते हैं ताकि आपको समझने में कोई भी परशानी ना हो और हम आप सभी से request करेंगे कि आप कम से कम अपने इस वीडियो का resolution 360 पिक्सल करके ही देखें ताकि आपको सभी data clear visible हो mid cap में fund में benchmark से ज़्यादा है exposure लेकिन category से थोड़ा सा कम है small cap में लेकिन fund में benchmark और category दोनों से ही ज़्यादा है investment यहाँ पर भी friends small cap में category और benchmark से अधिक exposure होने की वज़े से हम यह का सकती हैं कि यह fund थोड़ा अधिक risky होना चाहिए और साथ ही में इसमें return potential भी उतना ही होना चाहिए यह चीज अभी confirm हो जाएगा जब हम आगे के parameters भी देखेंगे तो बात करें इसके sector allocation की benchmark की comparison में care, automobile, energy and metals ही कुछ ऐसे sectors हैं जिसमें की fund से ज्यादा exposure है benchmark में कुछ ऐसे sectors भी हैं जिसमें की benchmark में ही कम investment है fund की तोलना में जैसे की FMTG, engineering, chemicals, services, constant durables, communication, textiles अब friends अगर आप यहाँ पर इस चार्ट में ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि fund की comparison में benchmark का sector allocation ज्यादा diversified है जो कि friends fund के लिए अच्छा नहीं है अब चलिए देखते हैं इसके top 10 holdings को तो इसमें देखें कुछ नए companies में इसमें invest किया गया है और कुछ पुरानी companies में भी यानि कि अगर हम कहें तो इसमें कहा जा सकता है कि इसका top 10 holdings mix है पुरानी companies और नई companies से अब देखना ये important रहेगा कि इन companies में invest करने के बाद fund ने कैसा perform किया है इनमें से कुछ companies में अच्छा growth potential भी है जो कि एक अच्छा return generate करने में help कर सकती है fund का अब हमारा next parameter है concentration and valuation तो इसमें total number of stocks 25 है top 10 stocks का contribution 51.53% है और top 3 sectors का contribution 59.20% है इसका price to earn ratio 41.45 है आफ्रेंड्स यहाँ पर दो चीजे ध्यान देने वाली पहला कि इसमें बहुत कम stocks में investment किया गया है जिससे कि fund में उतना अच्छा diversification नहीं रह जाता है और हमने अभी देखा था sector allocation में कि fund में construction और metals जैसे sectors में investment है ही नहीं दूसरा friends यह ध्यान देने वाली चीज है कि इसका price to earn ratio बहुत जादा है 41.45 जो कि सही नहीं है और सभी large care funds के मुकाबले इसका price to earn ratio बहुत जादा है जो कि अच्छा नहीं माना जाएगा तो इस fund के portfolio का overall analysis करने के बाद हमें यह पता चला कि इस fund का sector allocation उतना diversified नहीं है और इसमें risk भी जादा होना चाहिए category की तुलना में यह सभी चीज अभी clear हो जाएगा जब हम इसके past performance को देखेंगे तब तो चलिए देखते हैं इस fund के performance को इसमें सबसे पहले हम देखेंगे इसके trailing return को यहाँ पर देखिए इस chart में अगर आप देखेंगे तो सुरू में इस fund के performance के मामले में यह fund बेंचमार्क से पीछे रहा है फिर बाद में बराबर हुआ इसका performance और January 2016 से कुछ-कुछ बेंचमार्क से इसका performance सुधरना शुरू हुआ और January 2017 के बाद फिर बेंचमार्क के बराबर हो गया और फिर एक बार आगे हुआ बेंचमार्क से यानि कि फ्रेंड्स इसका drilling return के लिए हम यहाँ पर का सकते हैं कि यह कुछ खास अच्छा नहीं है इसमें काफी ups and downs है अब चलिए फ्रेंड्स इसके annual return को देख लेते हैं तो इसमें देखिए इसमें भी इसका mixed performance ही रहा है साल 2014, 15 और 17 में इसका performance बेंचमार्क और कैटेगरी से अच्छा रहा है तो वहीं साल 2016 और 2018 में इसका performance बेकार है बेंचमार्क और कैटेगरी के मुकाबले तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर कह सकती है कि annual return के मामले में यह fund उतना impressive नहीं रहा है अब हमारा अगला parameter है yearly trailing return yearly trailing return के मामले में फ्रेंड्स यह fund ठीक है इसमें fund ने हर time period में अपने बेंचमार्क SNP BSI 500 TRI और कैटेगरी को बीट किया है तो yearly trailing return के मामले में यह fund ठीक है फ्रेंड्स आप चाहे तो यह सभी data वीडियो पॉस करके भी देख सकते हैं यहाँ पर हम आपको बता दें कि यह जो data आप देख रहे हैं यह direct plan का है यदि आप regular plan लेते हैं इस fund के तो मान के चलिए आपको हर time period में 1 या 1.5% का return कम देखने को मिलेगा अब हमारा last और बहुत ही important parameter है risk measure इसमें हम इस fund के standard deviation, start ratio, alpha और beta को देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका standard deviation 13.68 category से ज़्यादा है जो की अच्छा नहीं माना जाएगा standard deviation और beta category से कम रहे तो ही अच्छा होता है इसका beta 0.90 category के 0.95 से कम है star ratio 0.74 इसका category और benchmark दोनों से बेतर है जो की अच्छी बात है alpha भी इस fund का category से बहुत जादा है जो की अच्छी बात है अब चलिए friends देख लेते हैं कि इस review से क्या conclusion निकला देखे friends इस fund का detail review करने के बाद यही conclusion निकला है कि इस fund में risk और return दोनों के मामले में यह fund category से आगे है जो की friends उतना अच्छा नहीं माना जाएगा क्योंकि multi-cap category के कुछ इससे भी जो है अच्छे funds है जिसमें कि आप अपने पैसे को invest कर सकती है हमने कुछ multi-cap funds का review भी किया है आप चाहें तो वीडियो के description में जाकर उन वीडियो को देख सकती है friends इस fund को ना consider करने का कई कारण है अभी आपने देखा कि annual return, trailing return और sector allocation के मामले में यह fund उतना अच्छा नहीं था इसलिए हमारी राय होगी कि अगर अभी तक आपने इस fund में invest नहीं किया है तो आप इस fund में invest ना करें कोई और multi-cap fund select करें अगर आप especially SBI के ही multi-cap funds में invest करना चाहते हैं तो आप invest कर सकते हैं otherwise इससे भी कई अच्छे funds है अब जो लोग पहले से इस fund में invest कर रहे हैं वे लोग इसमें बने रहें इस fund में growth potential अच्छा है और या आगे चलकर एक अच्छा return दे सकता है so friends आई हो कि आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video अच्छा लगा हो तो इस video को like करना ना भूले ताकि हमारा मनुमल बढ़े ऐसी valuable videos बनाने के लिए चलते चलते आप हमें comment करके बताईए कि आप इस fund में invest कर रहे हैं या नहीं या आप आगे किस fund में invest करने वाले हैं हम आप सभी की comments के जवाब देनी की questions करेंगे इस video को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं ऐसी किसी videos में